Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh से पुलिस की एक और भर्ती आ गई है। जैसा कि आपको पता है, पहले दरोगा की भर्ती आई थी और उसके जो आवेदन है अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे और अब एक और जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। और ये जो भर्ती है ऐसे विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छी है जिनकी हाइट कहीं ना कहीं कम पड़ जाती है या फिर दौड़ में कहीं ना कहीं कम पड़ जाते हैं, तो उनके लिए ये वैकेंसी बहुत अच्छी है, क्योंकि ना तो इसमें आपको हाइट की चिंता करने की ज़रूरत है, हाइट में भी छूट दे दी जाती है और दौड़ भाग की भी इसमें कोई ऐसी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये क्लर्क जैसी एक जॉब है। और ये देखिए, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और 21 मार्च, ये कल का, ये देखिए दिनांक लिखा हुआ है यहाँ मार्च 2021, और ये जो नोटिफिकेशन है आ गया है और इसमें बताया गया है कि कौन सी भर्ती है, कितनी आई हुई है। तो पहला दिया हुआ है पदनाम पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय समूह गा की जो भर्ती है, और ये दो सौ पंचानवे पद इसमें है उत्तर प्रदेश पुलिस में, और सतर्कता अधिनाश अधिष्ठान उत्तर प्रदेश लखनऊ में बत्तीस पद हैं। पुलिस उपाध्यक्ष सॉरी पुलिस सहायक उप निरीक्षक समूह गा ये है लिपिक की है और सारी लिपिक की ही है और इसमें छः सौ चौबीस है और बीस उत्तर प्रदेश लखनऊ से है। और तीसरा जो है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा की है और इसमें तीन सौ अंठावन उत्तर प्रदेश पुलिस में है और सतर्कता वाले में एक भी नहीं है, यहाँ पर जीरो है। तो ये आप इतनी वैकेंसी देख रहे हैं। टोटल बारह सौ सतहत्तर उत्तर प्रदेश पुलिस में आई हुई है और सतर्कता अधिष्ठान उत्तर प्रदेश लखनऊ में बावन वैकेंसी, कुल ये वैकेंसी इतनी आपको दिख रही है। और बाकी यहाँ श्रेणीवार दिया गया है कि अनारक्षित के लिए कितनी है, बाकी सभी के लिए अलग-अलग यहाँ पर दी गई हैं, आप देख सकते हैं। और ये जो कंप्लीट नोटिफिकेशन है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और देखिए सभी का अलग-अलग यहाँ वैकेंसी दिया गया है। अब हम आगे बात करते हैं कि इसकी जो परीक्षा तिथि है वो क्या होगी, कब से आवेदन किए जाएंगे, ये सारी चीज़ें, एलिजिबिलिटी क्या होगी, ये सारी चीज़ें अब हम आगे देखने वाले हैं। तो देखिए ऑनलाइन आवेदन की जो समय सारणी दी गई है, बताया गया है कि जो ऑनलाइन आवेदन है ये आपके एक मई से स्टार्ट होंगे। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि दरोगा के जो हैं एक अप्रैल से शुरू होने वाले हैं और उसके जस्ट एक माह बाद एक तारीख से एक मई से ये आवेदन शुरू हो जाएंगे। और आवेदन भर्ती की प्रक्रिया के लिए जो आपका शुल्क है वो चार सौ रुपये लिया जाएगा और सभी के लिए चार सौ है, ऐसा नहीं कि किसी को तीन सौ देना है, दो सौ देना है, सभी के लिए चार सौ किया गया है, एस सी एस टी सभी के लिए। और अर्हता यहाँ दिया गया है कि राष्ट्रीय होना चाहिए, है ना, देश के होना चाहिए, आप बाहर से नहीं हो, कहीं से बाहर से ना हो। शैक्षिक अर्हता की बात की जाए तो पुलिस जो उप निरीक्षक गोपनीय पद के लिए है उसमें देखिए पहला बताया गया है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक, आपने बीए, बीएससी, बीकॉम जो कुछ भी किया है वो सब हो आपके पास। 25 प्रति शब्द मिनट की हिंदी आपकी टाइपिंग होना चाहिए और कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की अंग्रेजी, मतलब दोनों टाइपिंग होना चाहिए, एक से काम नहीं चलेगा। इंग्लिश तो ज़्यादातर बच्चों को आती है, हिंदी बहुत कम बच्चे सीखते हैं, तो आपको यहाँ पर दोनों जो टाइपिंग है वो आनी चाहिए। 25 हिंदी चाहिए आपकी और 30 इंग्लिश चाहिए, ठीक है। न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदू हिंदी आशुलिपिक श्रुति लेखन भी यहाँ पर चाहिए होगा। तो गोपनीय पद के लिए ये है, तो हो सकता है जिनके पास आशुलिपिक का ये सब ना हो तो वो ना डाल पाए इसमें, बाकी ये सारी चीज़ें इसमें आपको चाहिए। और आगे बताया कि भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा। भारत सरकार के जो नाइलेट का डिप्लोमा है ओ लेवल का, वो आपके पास यहाँ होना चाहिए और इस या फिर इसके समकक्ष का आपके पास कोई डिग्री या डिप्लोमा है वो भी यहाँ चल जाएगा। और इन्होंने सारी चीज़ें नीचे लिस्ट में बता दी हैं कि ओ लेवल के समकक्ष क्या होगा। यूपीपीएससी जैसा खेला नहीं खेला इन्होंने कि बताते ही नहीं है कि क्या यहाँ पर ओ लेवल के समकक्ष है या क्या समकक्ष नहीं है। केवल पीजीडीसीए को मांगते हैं, इसके अलावा जो भी बीटेक किया हो, आपने कुछ भी किया हो, ये मानते ही नहीं है। तो यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है, सारी चीज़ें बताई गई हैं कि आपका अगर ग्रेजुएशन में भी तीन साल तक लगातार कंप्यूटर था तो भी मान लेंगे। तो सारी चीज़ें नीचे बताई गई हैं, अभी आपको सारी चीज़ें डिटेल में बता दी जाएंगी। तो ओ लेवल हो या ओ लेवल के समकक्ष हो तो आप इसको डाल सकते हैं। दूसरा है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद के लिए है, इसमें भी आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, हिंदी टाइपिंग 25 की होना चाहिए, इंग्लिश टाइपिंग 30 की होना चाहिए, नाइलेट का डिप्लोमा जो है ओ लेवल का वो होना चाहिए या फिर समकक्ष हो। इसमें आपसे आशुलिपिक नहीं मांगा है तो बहुत से बच्चे जो है इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे, क्योंकि जो आशुलिपिक है काफ़ी कम बच्चे किए रहते हैं। तो जिनके पास होगा तो उनके पास एक और अच्छा मौका है कि वो उसमें भी फॉर्म भर देंगे और ये भी इसमें भी भर सकते हैं। अगला देखिए पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा पद के लिए, तो इसमें आपके पास बीकॉम होना चाहिए, वाणिज्य से स्नातक होना चाहिए। तो इसमें भी बहुत से बच्चे छट जाएंगे, बीए वाले, बीएससी वाले, ऐसे लोग। तो जिनके पास वाणिज्य से स्नातक होगा वो लोग इसमें दे सकते हैं, भर सकते हैं फॉर्म। या फिर लेखा शास्त्र में परा स्नातक डिप्लोमा या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कोई समकक्ष डिग्री हो आपके पास, डिप्लोमा हो तो भी मान्य कर दिया जाएगा। तो आपके पास बीकॉम हो, एमकॉम हो, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। टाइपिंग आपसे बहुत कम मांगी गई है, पंद्रह शब्द प्रति मिनट मिनट जो है हिंदी में आपसे मांगी गई है। डिप्लोमा लेकिन यहाँ पर ओ लेवल का होना चाहिए आपके पास या फिर उसके समकक्ष। तो जो बीकॉम वाले हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, सुनहरा मौका है, वैकेंसी भी अच्छी खासी है। बस यहाँ पर ज़रूरत है ओ लेवल डिप्लोमा की या फिर आपके पास कोई डिग्री या डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष हो।
तो ये भी काफ़ी अच्छा है और सुनहरा मौका है बी कॉम वालों के लिए स्पेशली। आगे देखिए, टिप्पणी में दिया है, पंजीकरण की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों को अपेक्षित शैक्षिक अर्हताएं अवश्य धारित करनी चाहिए। तो जब भी अंतिम तिथि होगी उसके पहले तक आपके पास सारी डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए। बहुत से बच्चे पूछते रहते हैं मेरा रिजल्ट आने वाला है, मेरा एग्जाम चल रहा है, क्या मैं डाल सकता हूँ? तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा, लास्ट डेट है उसके पहले तक आपका सब कुछ कंप्लीट होना चाहिए। बस अंतिम चीज़ यही है, लास्ट चीज़ यही है, समझ लीजिए। आगे देखिए, अधिमानी अर्हताएँ दी गई हैं, क्या क्या है। डोएक नाइलेट का जो डिप्लोमा है वो आपके पास होना चाहिए। प्रादेशिक सेना में कम से कम दो वर्ष की सेवा की हो, या ये सारी चीज़ें दी गई हैं, इससे कोई इतना ज़्यादा वो नहीं है। आयु की देखें, बात करते हैं कि आयु की गणना कब से की जाएगी। तो आयु की जो गणना है वो एक सात दो हज़ार इक्कीस से की जाएगी, एक जुलाई 2021। और इस दिन से आप 21 वर्ष की आयु को पूरी पूरी कर चुके हों और 28 वर्ष से आपकी आयु कम हो, यानी कि एक सात तिरानवे से पहले आपका जन्म ना हुआ हो एवं एक सात दो हज़ार के बाद ना हुआ हो, ठीक है, एक सात दो हज़ार के यहाँ ना जन्म हुआ हो और उससे पूर्व ना जन्म हुआ हो, तो आप एलिजिबल होंगे, ठीक है। इसके पहले जन्म नहीं होना चाहिए आपका, इसके बाद के आप जन्मे व्यक्ति होने चाहिए, ठीक है। ये तो आप क्या हैं, एलिजिबल रहेंगे। और इसके बाद ना जन्म हुआ, इसके पहले के जन्म हुए नहीं, मतलब यहाँ से लेके यहाँ के बीच में आप जन्म किए हैं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अपनी डेट डेट ऑफ बर्थ जो है देख सकते हैं, मिला सकते हैं कि आप इसके बीच में हैं या नहीं है, इसकी डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में है या नहीं है, ठीक है। आगे जो छूट जैसी दी जाती है अनुसूचित जाति को, अनुसूचित जनजाति को, वो वैसे ही दी जाएगी, यहाँ कोई भी ऐसा कुछ बदलाव नहीं है। आगे देखिए, बात करें यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया की, तो देखिए यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस लिपिक लेखा एवं गोपनीय सहायक संवर्ग हेतु नियमावली 2015 के अधीन पर किया जाएगा। और ये बताया गया है कि आपकी जो परीक्षा है 400 नंबर की होने वाली है। इसमें सामान्य हिंदी और कंप्यूटर के जो 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे। सामान्य जानकारी सामायिक विषय पर जीएस जो आपका है वो भी 100 अंक की होने वाली है। संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता यानी कि रीजनिंग 100 अंक इसके भी होंगे। और मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धि लब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा, ये सारी चीज़ें ये भी आपकी 100 अंक की होने वाली है। तो कुल 400 अंकों का आपका जो पेपर है वो होगा। सेम दरोगा जैसा है, बस वहाँ सब्जेक्ट जो आपके विषय हैं वो थोड़ा चेंज है, जैसे उसमें मूल विधि वगैरह पूछा है, तो यहाँ ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आगे देखिए बताया है कि लिखित परीक्षा में प्रत्येक विषय में 35% अंक और कुल 40% अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी के लिए पात्र नहीं होंगे। मतलब हर इसमें सब्जेक्ट में आपके 35-35 नंबर तो आने ही चाहिए और टोटल जो है 40% नंबर होने ही चाहिए टोटल। और इन सब में पैंतीस पैंतीस परसेंट नंबर या 35 नंबर होने चाहिए सभी में, 100 में से 35 तो आने चाहिए। अगर किसी में भी कम है तो फिर आपने टॉप भी कर दिया हो तब भी आप बाहर कर दिए जाएंगे। अगर आप बाकी तीन में 100 100 लेके आ जाते हैं और वहाँ पे 34 भी लाते हैं, एक किसी भी एक सब्जेक्ट में 34 लेके आ जाते हैं तो भी आपके 334 हो रहे हैं, फिर भी आप बाहर कर दिए जाएंगे। तो चारों में 35-35 नंबर तो होने ही चाहिए। आगे देखिए, पुलिस जो पुरुष अभ्यर्थी हैं उनके लिए यहाँ बताया गया है कि सामान्य अन्य पिछड़े वर्ग एवं अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम जो ऊंचाई है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर यहाँ पे मांगी गई है। तो आप जानते हैं कि दारोगा वगैरह में ज़्यादा मांगते हैं और यहाँ पर छूट दे दी जाती है क्योंकि ये क्लर्क की पोस्ट है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल हाइट छोड़ दी जाएगी कि देखा ही नहीं जाएगा, देखा जाएगा। एक सौ तिरसठ यहाँ पर दी जाती है, काफ़ी छूट मिल जाती है। और अनुसूचित जाति के लिए एक छप्पन सेंटीमीटर है। सीना सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए होना चाहिए और कम से कम बयासी सेंटीमीटर फुलाने पर होना चाहिए। बाकी उसमें नब्बे और पंचानवे वगैरह मांगते हैं। और आगे देखिए, महिला अभ्यर्थियों के लिए जो दिया है ऊंचाई एक पचास होनी चाहिए और अनुसूचित जाति है तो एक पैंतालीस होनी चाहिए। वजन यहाँ पर महिलाओं का है न्यूनतम चालीस किलो की होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि बीस किलो पच्चीस किलो की कोई भी लड़की हो और हो जाए उसका, तो उनको अपना वजन बढ़ाना होगा। आगे देखिए, और ये देखिए आगे जो कंप्लीट सिलेबस है वो यहाँ पर दिया गया है। अगर अभी एक एक बात की एक एक चैप्टर की चर्चा करेंगे सिलेबस की तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए सिलेबस का जो वीडियो है आपको अलग से बता दिया जाएगा। उनके लिए बुक क्या-क्या हो सकती हैं वो सारी चीज़ें भी बता दी जाएंगी। और अब यहाँ पर बात करें कि ओ लेवल के समकक्ष क्या है, तो ये सारे डिग्री, डिग्री और जो डिप्लोमा है वो आपको यहाँ पर ओ लेवल के समकक्ष दिए गए हैं कि क्या-क्या हो सकता है, और काफ़ी लंबी लिस्ट है, तो इसे आप खुद से पढ़ लें, है ना, और या फिर आपके लिए एक अलग से जो वीडियो है वो बना दिया जाएगा क्योंकि काफ़ी लंबा इसमें टाइम लग जाएगा और वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, इसलिए ये सारी चीज़ें आपको बता दी गई हैं। इसे आप खुद से पढ़ लें कि क्या-क्या चीज़ इसमें मांगी गई है, ओ लेवल के जो समकक्ष है वो क्या-क्या माना गया है। तो लगभग सभी चीज़ों को मान लिया गया है, इतना समझ लीजिए आप। बाकी आप ये पढ़ना है तो आप टेलीग्राम में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको ये जो नोटिफिकेशन है वो भी मिल जाएगा। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.